एक व्यक्ति था, उसके तीन मित्र थे। एक ऐसा जिसे वह प्रतिदिन मिलता था, दूसरा ऐसा था जिसे वो प्यार करता था लेकिन मिलता था एक दो सप्ताह में, और तीसरा ऐसा था जो महीनों के बाद कभी-कभी मिलता था। एक बार उस व्यक्ति पर मुकदमा चल गया। वकील ने कहा, मुकदमा तो बहुत सख्त है, तो ऐसे गवाह तैयार करो जो कहे कि मैं तुम्हें जानता हूं और तुम पे लगे आरोप को गलत समझता हूं। वह व्यक्ति अपने वह व्यक्ति अपने पहले मित्र के पास गया, बोला, एक मुकदमा बन गया है मेरे ऊपर, तुम चलकर मेरे पक्ष में गवाही दे दो। मित्र ने कहा, देखो भाई, तुम्हारी मेरी मित्रता अवश्य है, लेकिन गवाही देने के लिए मैं तुम्हारे साथ एक पग भी नहीं जा सकता। यह व्यक्ति बहुत निराश हुआ, दुखी भी हुआ। तभी वह दूसरे मित्र का पास गया, उसके पास बोला कि यार मेरे पास मुकदमा हो गया है, गवाही दे दो। तो ये मित्र बोला, मैं तुम्हारे साथ कचहरी के द्वार तक तो चल सकता हूँ, लेकिन गवाही नहीं दूंगा। फिर ये दुखी हुआ। फिर उसे अपने तीसरे मित्र का ख्याल आया, खाया ख्याल आया, जो महीनों में थोड़ी देर के लिए मिलता था। उससे अपनी बात कही। तीसरे मित्र मित्र ने जोर से कहा, मैं तेरे साथ चलूंगा, मैं तेरे पक्ष में गवाही दूंगा और मेरा दावा है कि ये मुकदमा भी समाप्त हो जाएगा, तू बरी हो जाएगा। परंतु वह मित्र कौन है? वह है आत्मा। पहला मित्र है धन, संपत्ति, भवन, भूमि, जिन्हें मनुष्य अपना समझता है, जिनके लिए रात दिन हर समय चिंता करता है। दूसरा मित्र है संबंधी, रिश्तेदार, पत्नी, बच्चे, भाई बहन।